A big hello to everyone, welcome back dear learner. I hope कि आप एक अच्छे माइंडसेट के साथ हर एक Lecture की तरह भी आज भी इस Lecture के लिए आप रेडी होंगे, तैयार होंगे, क्योंकि आज से पहले हमने पॉलिटिक्स के जितने भी यहाँ के हमारे Jammu and Kashmir के जो Famous Personalities थी उनकी बात करी। उसके बाद हमने यहाँ पे लिटरेचर की बात करी थी कि literatural_Background से जितने भी हमारे Jammu and Kashmir के रहने वाले जो Famous Personalities थी उनकी हमने बात करी। और उसके बाद जो कल की हमारी Lecture थी उसके अंदर हमने Sportsman की बात करी थी, यानी उन सभी Sportsman की बात करी थी जो सब के सब कहाँ के रहने वाले हैं, यानी Jammu and Kashmir union territory से बिलोंग करते थे। अब यहाँ पे बात करने वाले हैं Science and Academics की बात करने वाले हैं। जी हाँ, उन ऐसी हस्तियों की बात करने वाले हैं जिनका बैकग्राउंड यहाँ पे साइंस फील्ड से है या फिर Academics के फील्ड से है, उनके बारे में आज इस छोटी सी Lecture ये भी होने वाली है। कोई ज़्यादा भारी भरकम ये कोई Lecture होने वाली नहीं है, बहुत छोटी सी Lecture होने वाली है, लेकिन आपको ह्यूज बेनिफिट देने वाली है, शानदार बेनिफिट देने वाली है। इसीलिए पूरे Lecture को ध्यान से देखें, अच्छे से देखें, क्योंकि जो भी मेन मेन पॉइंट होते हैं मैं हर एक Lecture के अंदर वहाँ पे उनको मेंशन कर देता हूँ, उनको वहाँ पे मैं एक अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ, प्रेजेंट कर देता हूँ, ताकि जब भी आप कभी नोट्स बनाएं तो आप उस पॉइंट को हाईलाइट कर दें, जिस तरीके से मैं यहाँ पे इन स्लाइड्स के ऊपर करता हूँ। So dear learner, I hope कि आप एक अच्छे माइंडसेट के साथ, और अगर आप ये Lecture शुरू से देख रहे हैं और आप इसको फिनिश भी करेंगे, क्योंकि दिन चाहे कैसा क्यों ना गया हो, लेकिन अगर आप इवनिंग को सही से बना पाएंगे, इवनिंग का बेनिफिट सही से उठा पाएंगे, then definitely जब आप सोएंगे तो चैन की नींद भी आपको आएगी। अदरवाइज दिन पूरा वेस्ट हुआ, नींद भी नहीं आएगी और ना तो किसी और का बेनिफिट ना आपका बेनिफिट। आप सीखेंगे तो दूसरों को भी सिखाएंगे। इसीलिए try to learn more and more, then definitely जितना आप आज सीखेंगे, यकीन मानिए मेरी बात का, उतना ही आप फ्यूचर में कमाएंगे भी। As much as you earn, जितना आप कर कमा सकते हैं और जो जितना आप कमाएंगे वो पूरा का पूरा यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप अभी इस टाइम पे अपनी लर्निंग के लिए कितना टाइम इन्वेस्ट करते हैं। So without wasting over too much time, आज की Lecture का जो पहला यहाँ पे पर्सनालिटी है जो Academics और साइंस से रिलेटेड है उनकी बात करें तो सबसे पहले हम यहाँ पे हम Amitabh Mattoo की बात करें तो ये एक Famous Personalities है जो हमारे Jammu and Kashmir से बिलोंग करते हैं और ये Jammu and Kashmir के रहने वाले हैं। अगर बात करें यहाँ पे, अ, Amitabh Mattoo की बात करें तो इनका जन्म यानी 26 जून 1962 को श्रीनगर के अंदर हुआ था। तो ये बात भी आपको जानने को मिलती है कि जो Amitabh Mattoo थे उनका जन्म 26 ऑफ जून 1962 में हुआ तो था, लेकिन कहाँ पे हुआ था? श्रीनगर में हुआ था। उसके बाद जो मेन बात इनकी है कि इनको पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित करा गया है। तो सबसे मेन पॉइंट ये है कि ऐसा कौन सा Academics और Science Background से पर्सनालिटी है जिनको यहाँ पे पद्मश्री अवार्ड मिला है, तो वो कौन है? Amitabh Mattoo। ऐसा नहीं कि यही खाली है, दूसरे भी हैं, लेकिन इनका भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा योगदान रहा। अगर बात करें he is the one of India's leading thinkers, अगर उनकी सोच की बात करें, उनकी मेमोरी की बात करें, या फिर वो जब लिखते हैं उनके जब राइटिंग स्किल की बात करें, तो वो एक इंटरनेशनल लेवल पे रिकॉग्नाइज है, यानी इनका एक एफिलेटेड है, मान्यता मानी जाती है, क्योंकि वो एक बहुत ही बड़े ऊंचे तबके के यहाँ पे क्या है, एक राइटर भी है और एक बहुत ही अच्छे सलाहकार के साथ साथ थिंकर भी हैं। उसके बाद ये एक अभी डिसआर्मेंट, डिसआर्मामेंट स्टडीज़, देखो यहाँ पे डिसआर्मामेंट स्टडीज़, तो ये एक यहाँ पे आपको नई वोकैब मिल रही है। अब डिसआर्मामेंट, तो यहाँ पे डिसआर्मामेंट का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। आर्म्स रिडक्शन, यानी जो हथियार जो बनते हैं, जो विनाशकारी हथियार होते हैं, अगर आप स्पेशल बात करें उनमें अंदर गन, यहाँ पे कोई, अ, तोफ या इस तरीके की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, तो यहाँ पे मैं उन हथियारों की बात कर रहा हूँ जैसे आप न्यूक्लियर वेपन की बात कर लें, उनको यहाँ पे रिड्यूस करने के लिए जिस डिवाइस का या जिस, अ, एजुकेशन का स्टडी का हम यूज़ करते हैं उसे यहाँ पे डिसआर्मामेंट स्टडीज़ कहा जाता है। तो उनके यहाँ पे ये प्रोफेसर, प्रोफेसर भी है। कहाँ पे है? जो जे एन यू यूनिवर्सिटी है, यानी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, उसके अंदर यहाँ पे ये डिसआर्मामेंट के प्रोफेसर है। उसके बाद honorary professor of international relation at the University of Melbourne. अगर आप बात करें इंटरनेशनल लेवल पे भी, ये कि यहाँ पे मेलबर्न के अंदर यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी में ये काम करते हैं, एज ए ऑनरी यहाँ पे प्रोफेसर यहाँ पे काम करते हैं। उसके बाद इनकी खास बात यह है, और मैंने यहाँ पे हाईलाइट भी करा है, he was an adviser to the chief minister of Jammu and Kashmir. यानी यहाँ पे जो Amitabh Mattoo जी हैं वो यहाँ पे 2018 यानी 19 जून 2018 तक जो जम्मू एंड कश्मीर के जो लास्ट सीएम थी महबूबा मुफ्ती, उनके यहाँ पे ये एडवाइज़र भी रह चुके हैं, जिनका स्टेटस वहाँ पे तब क्या था, एज ए कैबिनेट मिनिस्टर वहाँ पे उनका स्टेटस था जब वो यहाँ पे हमारे चीफ मिनिस्टर के सलाहकार बने थे। उसके बाद इन्होंने यहाँ पे जो चेयरमैन ऑफ यानी मरिंडा जो कंपनी है, या आप बात करें chairman of the governing board of Morinda house के चेयरमैन भी रह चुके हैं, जो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंडर ये, ये जो आप बोर्ड आता है तो ये यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर आता है, तो उसके लिए भी यहाँ पे ये चेयरमैन हैं या चेयरमैन रहे भी थे, और अभी भी स्टिल ये as a chairman of governing board of Morinda house जो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अंदर है तो उनके चेयरमैन बने हुए हैं। उसके बाद दूसरी पर्सनैलिटी की बात करें जिनका एकेडमिक्स और Science के अंदर एक खासा अच्छा खासा यहाँ पे एक योगदान है। अगर इनका नाम की बात करें तो इनका नाम है डॉक्टर Lalit Gupta.
जी हाँ, डॉक्टर Lalit Gupta एक बहुत ही अच्छी फेमस पर्सनैलिटी हैं, जिनका बैकग्राउंड यहाँ पे साइंस से ज़्यादातर आएगा, क्योंकि अगर डॉक्टर हैं तो डेफिनेटली मेडिकल फील्ड के अंदर, साइंस के अंदर इनका ज़्यादा यहाँ पे एक योगदान रहता है, पार्टिसिपेशन रहता है। अगर इनके जन्म की बात करें तो इनका जन्म 29 ऑफ अगस्त 1953 को हुआ था। अब ये कहाँ पे हुआ, आप सभी को ये जगह अच्छे तरीके से मालूम होगी। जो लखनपुर बॉर्डर है आपको आता है, जब आप पंजाब से जम्मू के अंदर एंट्री करते हैं तो वहाँ पे आपको लखनपुर टोल प्लाजा क्रॉस करके आना पड़ता है। तो वही लखनपुर यहाँ पे आप बात करें जो जम्मू के अंदर आता है, तो वहाँ पे इनका जन्म 29 अगस्त 1953 को हुआ था। उसके बाद ये एक आर्ट हिस्टोरियन भी हैं। इनके अंदर अगर आप बात करें आर्ट, आर्ट की बात करें, कला की बात करें या फिर लिटरेचर की बात करें तो उनके अंदर भी इनका हाथ काफ़ी मजबूत था। अगर बात करें अभी भी ये है तो ये आर्ट हिस्टोरियन माने जाते हैं और कॉलमनिस्ट माने जाते हैं और एक्टर भी और फिल्म मेकर भी है। तो आप यहाँ पे आपके लिए ये टास्क है, जो कॉलमनिस्ट है इसको क्या कहते हैं, तो आप आज चैट बॉक्स के अंदर ज़रूर रखें, या फिर जैसी आपकी वीडियो लेक्चर फिनिश होगी तो आप उसके बाद यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर रखें। देखो मैं यहाँ पे सभी बता दूंगा, लेकिन अगर आप खुद जाएंगे तो इसके साथ साथ आपको दूसरी चीज़ें भी देखने को मिलेंगी, इसीलिए मस्ट आप यहाँ पे इसको देखें कि इसका मतलब क्या होता है। उसके बाद बात करें he is an authority on, अगर इनकी आप अथॉरिटी की बात करें, हक की बात करें, परमिशन की बात करें, तो वो आर्ट हिस्ट्री की अथॉरिटी भी थी, जो इनको remained head of art history and aesthetic wing in state institute of music. अगर बात करें आप स्टेट इंस्टीट्यूट ऑफ म्यूजिक के, वहां पे ये क्या रह चुके थे, एक हेड भी रह चुके थे, यानी पूरी की पूरी अथॉरिटी इनके अंदर थी। उसके बाद जो फाइन आर्ट्स यानी institute of music and fine arts, यहाँ पे एक ये यानी एक ये यहाँ पे एक इंस्टीट्यूट है जिसके अंदर ये यहाँ पे हेड ऑफ आर्ट हिस्ट्री भी रह चुके हैं और एस्थेटिक विंग के भी यहाँ पे हेड रह चुके हैं, जो यहाँ पे कहाँ पे लोकेट है, जम्मू में, और लगभग 30 साल से 3 डेकेड से यहाँ पे ये स्टैब्लिश है, ये सिचुएट है, ये बना हुआ है। उसके बाद बात करें यहाँ पे इन्होंने दूसरे भी प्रोजेक्ट्स के अंदर जो एसोसिएटेड प्रोजेक्ट्स है और जो बड़े बड़े प्रेस्टिजियस प्रोजेक्ट्स है उनके अंदर भी काम करा है। और अगर आप बात करें ज़्यादातर इन्होंने डॉक्यूमेंटल काम करा है, डॉक्यूमेंट द हेरिटेज और पेंटिंग्स, या फिर आप स्कल्पचर, स्कल्पचर की बात करें जो जम्मू एंड कश्मीर रीजन का है उसके अंदर भी इनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे यहाँ भागीदारी आपको देखने को मिलेगी। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे आर्किव ऑफ फोटोज़ भी बनाया, स्लाइड्स ऑफ इंपॉर्टेंट जो मोनूमेंट्स हैं, जो हमारे जम्मू एंड कश्मीर के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पे मोनूमेंट्स हैं, जो हिस्टोरियल बिल्डिंग्स हैं, तो उनकी यहाँ पे इन्होंने क्या करी, फोटोज़ को भी खींचा है और फोटोज़ भी बनाई हैं और आर्ट वर्क को इन्होंने दिखाया। और अगर बात करें आप तीन स्टेट की बात करें, जो इरिस्टवाइल का मतलब होता है फॉर्मर, यानी पहले या भूतपूर्व भी आप कह सकते हैं। जितने भी यहाँ के जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री थी, क्योंकि इनको आर्ट हिस्टोरियन कहा जाता था। तो उन्होंने यहाँ पे ladakh, कश्मीर और जम्मू के बारे में एक जो इंपॉर्टेंट मोनूमेंट्स थे उनके बारे में उन्होंने अच्छे तरीके से आर्ट, आर्ट, आर्ट करी है और उसके बाद कुछ यहाँ पे स्क्रिप्चर्स भी लिखे हैं और पेंटिंग भी करी है। इस तरीके से डॉक्टर Lalit Gupta के बारे में आपको जानने को मिलता है। उसके बाद यहाँ पे एक और फेमस पर्सनैलिटी की बात करें तो इनका नाम है Subhash Kak. देखो यहाँ पे इनकी बात बहुत ही अच्छी आपको देखने को मिलेगी अगर आप इस, इनको पूरा अच्छे तरीके से मेरी वॉइस को सुनेंगे। आई होप डियर लर्नर आपको मेरी वॉइस क्लियर एंड कट आ रही होगी, साफ सुथरी आ रही होगी कि आप मेरी बात को सही तरीके से सुन पाएँ। सो डियर लर्नर आपको थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा बिकॉज सेलफोन से सभी प्रोसेस चलता है और आपका टाइम प्रोडक्टिव बनाना होता है। तो आई होप कि ज़्यादा मेरी वॉइस कभी ब्लर भी कर देती नहीं, बफिंग भी हो जाती है, लेकिन इतना भी नहीं करती कि आप मेरी वॉइस को अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड ना कर पाएँ। अगर आप बात करें Subhash Kak की बात करें, Subhash Kak का जो जन्म था 26 मार्च 1947 को श्रीनगर के अंदर हुआ था। अगर बात करें ये यहाँ पे इंडियन अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट हैं, तो सबसे बड़ी बात इनकी ये है he is an Indian American computer scientist. और एक बात करें हिस्टोरियन रिविजनलिस्ट भी हैं। तो यहाँ पे एक बात आपको इनके बारे में अच्छे तरीके से पता चलते हैं कि वो तो इंडियन अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट भी हैं, लेकिन साथ-साथ हिस्टोरिकल रिविजनिस्ट भी हैं यहाँ पे। उसके बाद बात करें he is the regent professor. देखो यहाँ पे आप में से बहुत ज़्यादा लोगों को यहाँ पे दिक्कत आएगी, sir what is the meaning of regent professor, What is the meaning of regent professor? So ladies and gentlemen, for your kind information, if I want to make you understand the term regent professor, so I will make you very easy, I will make it very easy to understand you. Dear friend, आपको सबसे पहले ये याद रखना कि ये एक ऐसी रिकॉग्नाइजेशन होती है या एक ऐसी आइडेंटिटी होती है किसी फैकल्टी की, खासकर ये फैकल्टी के लिए दी जाती है जिनका अगर आप एकेडमिक मेरिट देखें तो वो भी ज़्यादा हाईएस्ट हो, और उसके बाद वो फैकल्टी, उस फैकल्टी को बहुत खासे अच्छे खासे अवार्ड भी मिल चुके हैं। उनकी जो प्रॉपर रिसर्च है या उनके जो प्रॉपर किसी सब्जेक्ट के अंदर बात करें या फिर उनकी डिग्रीज के अंदर बात करें तो उनको वहाँ पे एक बहुत ही अच्छी तरीके से यहाँ पे अवार्ड मिल गए होते हैं। दूसरा रीजेंट प्रोफेसर उनको भी कहा जाता है जिनका एक यूनिक कंट्रीब्यूशन होता है किसी क्वालिटी, अ, वर्क के अंदर, जो यूनिवर्सिटी होगी, कॉलेज हो गया, उनके अंदर जब एक क्वालिटेटिव वर्क होता है अपने कैंपस के लिए, अपने यूनिवर्सिटी के लिए, तो उनको भी यहाँ पे रीजेंट प्रोफेसर कहा जाता है। इसी तरीके से यहाँ पे एक रीजेंट प्रोफेसर है किसके, कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के, और ये कंप्यूटर के जब स-, अ, साइंटिस्ट है तो definitely he definitely will be a computer science department के कोई हेड होंगे। वो कहाँ पे हैं, ओक्लाहोमा, यहाँ पे स्टेट यूनिवर्सिटी है स्टिल वाटर में, यहाँ पे, जहाँ पे ये क्या है, एक regent professor of computer science department के हैं। उसके बाद इनका कंट्रीब्यूशन आपको क्रिप्टोग्राफी के अंदर भी मिलेगा। अब आप बोलोगे sir what is the meaning of cryptography. Dear learner, मैं यहाँ पे आपको सिर्फ नॉलेज ही नहीं दे रहा हूँ, उसके साथ साथ आपको बहुत ज़्यादा चीज़ें भी दे रहा हूँ जो आपको यहाँ पे पता नहीं होगी, उनके भी बारे में आपको बात बता रहा हूँ। अब क्रिप्टोग्राफी का मतलब क्या होता है, the art of writing.
are solving code. आप सपोज करो मैंने यहाँ पे एक, अ, सात आठ या जीरो, ये मेरा एक कोड है, लेकिन आपको फॉरगेट हो गया या मुझे फॉरगेट हो गया तो आप क्रिप्टोग्राफी एक ऐसी यहाँ पे I mean study होती है जिसकी वजह से आप इनके कोड को सॉल्व कर सकते हैं। एक आर्ट होता है, art of writing or solving code को आप क्रिप्टोग्राफी कहते हैं। उसके बाद यहाँ पे आर्टिफिशियल न्यूरल नेटवर्क्स और या क्वांटम इंफॉर्मेशन की बात करें तो उनके अंदर यहाँ पे Subhash Kak जी का बहुत अच्छा प्रोमिनेंट एक रूल है, यानी यहाँ पे रूल के साथ साथ एक रोल भी है। अगर बात करें काक ने अपनी बुक को भी पब्लिश करा, जैसे हिस्ट्री ऑफ साइंस की बात करें, द फिलॉसफी ऑफ साइंस की बात करें, एंशिएंट एस्ट्रोनॉमी की बात करें और हिस्ट्री ऑफ मैथमेटिक्स की बात करें, तो इन्होंने ये सभी जो छोटी-छोटी बुक्स हैं या इन्होंने क्या करी हैं, पब्लिश करी हैं। उसके बाद ये ऑनरी विजिटिंग प्रोफेसर भी हैं, कभी-कभी ये जाते हैं और कहाँ पे कौन से कॉलेज में यहाँ पे ये विजिट करते हैं, और ये प्रोफेसर किसके हैं, ऑनरी विजिटिंग प्रोफेसर है यहाँ पे जे एन यू के अंदर भी, जिसको जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। उसके बाद 2019 में भी इनको एक बहुत ही अच्छा अवार्ड दिया गया। अगर आप बात करें कौन सा अवार्ड इनको मिला था, तो पद्मश्री अवार्ड से इनको भी सम्मानित करा गया है। कब? 2019 में इनको पद्मश्री अवार्ड यानी पद्मश्री अवार्ड भी इनको मिला है। उसके बाद यहाँ पे चौथे और अच्छे एक प्रोमिनेंट यहाँ पे और एक आपको Famous Personalities से मिलवाऊं, इनका नाम है यहाँ पे डॉक्टर रऊफ बांडे। देखो यहाँ पे डॉक्टर रऊफ बांडे का यहाँ पे क्या योगदान है, बात करें तो ये कश्मीर के अंदर इनका भी जन्म हुआ है, लेकिन ये अब यूनाइटेड स्टेट एक बेस्ड एक साइंटिस्ट बन चुके हैं, जिन्होंने यहाँ पे बहुत ही एक अच्छी पाथ ब्रेकिंग डिस्कवरी का मतलब है बहुत शानदार डिस्कवरी ये करी है, जिसका मतलब यहाँ पे linking, linking genetic makeup of person to cancer risk. तो यहाँ पे it means ये किसी न किसी कैंसर की फील्ड के रिलेटेड है, तो इन्होंने इसीलिए इन्होंने क्या करा, जो जेनेटिक मेकअप है एक पर्सन का जो कैंसर रिस्क को ज़्यादा क्रिएट करता है, तो उसके अंदर उन्होंने यहाँ पे एक अच्छी डिस्कवरी करी है। अगर बात करें he is working as research fellow at National Institute of Health, National Cancer of Institute, Washington DC, यानी यहाँ पे जो यूएसए की कैपिटल वाशिंगटन डीसी है, तो वहाँ पे एज ए रिसर्च फेलो वो वहाँ पे क्या कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। उसके बाद उनको बहुत ज़्यादा अवार्ड्स भी मिले हैं, जैसे आप बात करें US National Cancer Institute Directors Innovation Award से भी इनको सम्मानित करा गया है, तो अपने आप में ये एक बहुत बड़ी बात होती है। उसके बाद American Association of Cancer Research Scholar in Training Award के अंदर भी इनको यहाँ पे सम्मानित करा गया है। तो ये कौन है? ये और कोई नहीं है, हमारे कश्मीर के रहने वाले हैं, जिनका एकेडमिक्स और साइंस के अंदर एक खासा अच्छा खासा यहाँ पे रोल रहा है, और इनका नाम है डॉक्टर रऊफ बांडे।
उसके बाद डियर लर्नर यहाँ पे बात करें, देखो जम्मू एंड कश्मीर की अगर पर्सनैलिटी की बात करें जिनका एकेडमिक्स और साइंस के अंदर खासा अच्छा खासा पार्टिसिपेशन है, तो यहाँ पे एक लद्दाख की भी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है और 3 इडियट जो मूवी आपने देखी है इन्हीं के ऊपर पूरी की पूरी ये बेस्ड है। अब ऐसा नहीं है कि इनका, इनकी मृत्यु हो गई, नहीं, ये अभी भी जीवित है और अभी रिसेंटली ये न्यूज़ के अंदर भी थे, क्योंकि जो जोजिला पास से यहाँ पे टनल बन रहा है वहाँ पे एक Ice_Tunnel का इन्होंने एक कंसेप्ट दिया है, एक रिसर्च करी है, उसके लिए अभी ये लाइमलाइट थे करंट अफेयर्स के अंदर। इनका नाम है Sonam Wangchuk। अब इनका नाम यहाँ पे Sonam Wangchuk है और इसी इन्हीं के नाम पे यहाँ पे जो 3 Idiot मूवी है उनका यहाँ पे किरदार को निभाया गया है। तो ये एक पेशे से क्या है, एक इंजीनियर है, इंडियन इंजीनियर है और एक इनोवेटर है और एक एजुकेशनल रिफॉर्मिस्ट भी हैं। इन एजुकेशन के अंदर भी इनका खासा अच्छा खासा योगदान रहता है। अगर इनके जन्म की बात करें, इनका जन्म बर-, 1 सितंबर 1966 को हुआ है। बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे दूसरी भी चीज़ें मिलेंगी, वहाँ पे आपको 6 सितंबर मिलेगा, लेकिन जो उनका प्रोमिनेंट यहाँ पे बर्थ डेट है वो 1 सितंबर 1966 ही है। उसके बाद बात करें इन्होंने यहाँ पे सिकमोल, देखो यहाँ पे सेकमोल, यहाँ पे एक the students educational and cultural movement of Ladakh इन्होंने यहाँ पे फाउंड करा और ये फाउंडिंग डायरेक्टर भी इस यहाँ पे सेकमोल के हैं। उसके बाद बात करें ये कब फाउंड करा गया था, तो 1988 में ये फाउंड करा गया था, जो ग्रुप एक स्टूडेंट्स का था उनके द्वारा इनको फाउंड करा गया था, who had been in his own words. उसके बाद बात करें the victims of an alien education system, यहाँ पे जो एलियन एक एजुकेशन सिस्टम हुआ था लद्दाख के अंदर, तो उसके भी यहाँ पे एक विक्टिम, एक जो सबूत, एक गवाह जो है वो कौन है, Sonam Wangchuk जी हैं। यानी इनका एजुकेशन के अंदर भी आप बात कर ले, टेक्नोलॉजी के अंदर बात कर ले, इंजीनियरिंग फील्ड के अंदर बात कर ले या इनोवेशन के अंदर बात कर ले, तो ये एक बहुत ही अच्छी प्रोमिनेंट पर्सनैलिटी है लद्दाख रीजन की। उसके बाद बात करें, he is also known for designing the SECMOL, उनको जो सेकमोल कैंपस जो था उन्होंने ही डिजाइन भी करा था। अब सेकमोल का मतलब क्या है, students educational and cultural movements of Ladakh, यहाँ पे इस तरीके से इसका नाम पड़ता है। जो यहाँ पे सोलर एनर्जी से यहाँ पे चलता है, और उन्होंने आपको बताया भी होगा कि किस तरीके के ये सोलर एनर्जी को वहाँ पे कन्वर्ट करके इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट करते हैं। उसके बाद भी यहाँ पे उन्होंने बताया था, और जिसके अंदर आप यहाँ पे देखो सेकमोल कैंपस के अंदर ऐसी एक सोलर एनर्जी से डिवाइसेस बनाई है जिसके अंदर आपको कोई भी फोसल फ्यूल यूज करने की कोई ज़रूरत नहीं, ना तो कुकिंग के लिए, ना तो लाइटनिंग के लिए, ना फिर उसको गर्म करने के लिए। क्यों? क्योंकि लेह लद्दाख के अंदर आपको ज़्यादातर ठंड देखने को मिलती है। उसके बाद और बात करें, इनकी बात करें तो वांगचुक जो है उनके एक इंस्ट्रूमेंटल भी यहाँ पे उन्होंने लॉन्च करा जिसका ऑपरेशन न्यू होप इसका नाम है, जो यहाँ पे कब उन्होंने इंस्ट्रूमेंट ये जो लॉन्च करा था 1994 के अंदर। अब यहाँ पे सरकार के साथ भी इनका गठबंधन था, कोलोब्रेशन था, मेल मिलाप था, और विलेज कम्युनिटीज़ के साथ और सोसाइटी के साथ जो सिविल सोसाइटी होती है उनके साथ भी इनका यहाँ पे एक बहुत अच्छा खासा यहाँ पे लिंकिंग है। और तभी जाके यहाँ पे जो गवर्नमेंट स्कूल के जो सिस्टम है उनके अंदर यहाँ पे रिफॉर्म ला रहे हैं, चेंजिंग ला रहे हैं, ताकि एक गवर्नमेंट स्कूल के स्टैंडर्ड को इंक्रीज कर पाए।
उसके बाद आइस स्टूपा टेक्निक आपने इनके बारे में सुना होगा। तो ये जो आइस स्टूपा टेक्निक है ये किसने क्रिएट करी है? तो ये यहाँ पे Sonam_Wangchuk जी ने क्रिएट करी है। ये आप आर्टिफिशियल ग्लेशियर के अंदर क्रिएट हुई है। उसके बाद यहाँ पे used for storing winter water, ये किस लिए यहाँ पे जो आइस स्टूपा है तो ये जो विंटर के अंदर जो पानी होता है उसको स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता है और इसकी जो शेप होती है वो कॉनिकल शेप्ड आइस हीप है। उसके बाद इनको बहुत ज़्यादा अवार्ड भी मिले हैं, मैंने सिर्फ दो तीन अवार्ड लिए हैं जो प्रोमिनेंट माने जाते हैं। इनको man of the year by the week भी मिला एक अवार्ड जो 2001 के अंदर इनको मिला था। उसके बाद global award for sustainable architecture के लिए भी इनको सम्मानित करा गया है 2017 के अंदर, 2017 के अंदर। उसके बाद यूनेस्को जो चेयर अर्थन आर्किटेक्चर भी हैं तो बाय क्रिएटरा फ्रांस के द्वारा इनको 2014 में ये सम्मान भी दिया गया है। It means इनको इंटरनेशनल लेवल पे भी बहुत ज़्यादा अवार्ड मिले हैं। और ये तो मैंने कुछ अवार्ड की ज़्यादा बात नहीं करी, अगर आप इनके बारे में डीपली जानना चाहते हैं तो आप एक बार गूगल कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इनके बारे में पूरी हिस्ट्री मिल जाएगी। लेकिन जितना मैंने पढ़ाया एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आप सभी के लिए ये इनफ है। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, आज की Lecture को हम यहीं पे फिनिश करते हैं। आई होप डियर लर्नर आप सभी के लिए ये जो Lecture थी it was beneficial for you all and you all have enjoyed, और आप सभी ने इसका मज़ा भी लिया होगा। And if you are new to this channel, don't forget to subscribe this channel and don't also forget to press the bell icon so that you will be getting the notification of upcoming lectures. So dear friend, आप सभी के लिए सपोर्ट के लिए धन्यवाद। और अगर आपको ये Lectures अच्छी लग रही हैं तो आप ज़रूर फॉरवर्ड करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें ताकि ये Lecture सभी ट्रेंडिंग में हो जाएं। So thank you very much for your kind support. Love you all, stay safe and stay blessed.